जी सर, इसको लगभग डेढ़ साल का वक्त हो चुका है और जिस टाइम पे ये स्टॉप डैम बनना शुरू हुआ था उस टाइम पे किसानों के बीच काफ़ी हर्ष का विषय था, क्योंकि ये इस एरिया का पहला स्टॉप डैम बनने वाला था। चूँकि आज की स्थिति ये है कि इसमें भ्रष्टाचार का इतना स्वच्छ मामला उजागर हो रहा है, इतनी गुणवत्ताहीन कार्य किया गया है, स्तरहीन कार्य किया गया है।
अच्छा, ये गर्मी में फसल लेते हैं, जनवरी में बोते हैं, तो उस हिसाब से तो देखा जाए तो किसानों के साथ धोखा भी हो रहा है।
बहुत ज़्यादा धोखा हुआ है सर इसमें तो।
एक, एक बड़ा सवाल ये भी है कि जिस तरफ पानी रुकता है वहाँ पर जो है कंक्रीटीकरण किया जाता है, लेकिन रॉकी बेड है, मतलब पत्थर है, उसके बावजूद यहाँ पर भी कंक्रीट होता है, लेकिन पूरा कीचड़ देख, दिख रहा है।
मैं तो स्टॉप डैम के भरोसे में पाँच एकड़ पे धान डाल चुका हूँ यहाँ पे।
ये पूरी तरह से ठेकेदार और कुछ बड़े अधिकारी यहाँ से, मतलब दो नंबरी का काम हुआ इसमें।
नहीं सर जी, हम चाहते हैं कि जो जिस उद्देश्य से इसको बनाया गया था उसका फायदा आम जनता को मिले।
अब ये देखिए सुपरफिशियल नहीं है, अंदर छः आठ इंच तक हमें साफ साफ दिखाई दे रहा है और किस हाइट तक है देखिए।
इसी के भरोसे चल रहा है। बाकी जो तीन करोड़ का डैम है उसका तो कोई वो नहीं है, मतलब हमारे लिए कोई मतलब ही नहीं है अभी के डेट में, और जो मतलब है इसी से मतलब है अपने को।
बर्बाद ही हो रहा है, क्योंकि क्या पहले नहीं बना था डैम, फिर भी इसमें पानी रहता था, लेकिन डैम बनने के बावजूद भी इसमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ है।
तिल्दा के पास सगुनी गांव में सिंचाई विभाग ने लगभग तीन करोड़ रुपए की लागत से डेढ़ साल पहले ही एक स्टॉप डैम बनाया था। उस पर बड़े भ्रष्टाचार का आरोप लग रहा है और जो आंखों से दिख रहा है उसमें साफ समझ में आ रहा है कि यहाँ पर निर्माण में काफ़ी लापरवाही हुई है। अभी हम उस स्टॉप डैम पर ही खड़े हैं। आपको बता दें कि जो भाग आप अभी देख रहे हैं इस तरफ से कोन्हाल नाले का पानी आता है, तो कायदे से इस जगह पर पानी रुकना था, लेकिन आपको बता दें कि यहाँ पर भारी लीकेज हो रहा है स्टॉप डैम में और भरी गर्मी में आप देखेंगे पूरा पानी जो निथर कर है दूसरे तरफ पहुँच चुका है। जिस जगह पानी होना चाहिए वो जगह सूखी है और आगे की तरफ पूरा पानी निकल रहा है और धीरे धीरे पानी का लेवल जो है गिरता जा रहा है। और इसकी गुणवत्ता पे भी सवाल उठ रहा है। पहले हम आपको दिखा दें कि किस कदर वाटर लेवल डाउन होते जा रहा है। तो गेट के नीचे हमने डंडों से भी चेक कराया, यहाँ पर एक एक फीट तक डंडा अंदर जा रहा है, मतलब मिट्टी मिट्टी कच्ची है। ये देखिए, अब लगातार आप देखेंगे तो लगभग एक फुट तक पानी का निशान था, अभी भी जो गीला है, अभी पानी उतर चुका है। तो सीधी सीधी बात है कि यहाँ पर लीकेज है और जिस तरफ पानी ज़्यादा होना था उससे कई गुना ज़्यादा पानी दूसरे तरफ जमा है। मतलब साफ है कि स्टॉप डैम जिस उद्देश्य से बनाया गया था वो उद्देश्य पूरा नहीं हो रहा है। गांव के जनप्रतिनिधि यहाँ पर है, तमाम ग्रामीण और किसान हैं। आ, क्या उम्मीद थी जब ये बना था और अभी क्या स्थिति है, कितना समय हो गया है?
जी सर, इसको लगभग डेढ़ साल का वक्त हो चुका है और जिस टाइम पे ये स्टॉप डैम बनना शुरू हुआ था उस टाइम पे किसानों के बीच काफ़ी हर्ष का विषय था, क्योंकि ये इस एरिया का पहला स्टॉप डैम बनने वाला था और इस स्टॉप डैम में अगर पानी रुकता तो कम से कम इधर के बारह सौ एकड़ ज़मीन जो है वो सिंचित होने के कगार पे रहती, उसमें आप डबल फसल ले सकते थे। चूँकि आज की स्थिति ये है कि इसमें भ्रष्टाचार का इतना स्वच्छ मामला उजागर हो रहा है, इतनी गुणवत्ताहीन कार्य किया गया है, स्तरहीन कार्य किया गया है कि जितना पानी आप देखेंगे इधर रुकना चाहिए था स्टॉप डैम के पहले, उससे कई गुना ज़्यादा पानी इस तरफ रुका है।
इसके कारण जितने भी गांव के वाटर लेवल हैं सारे वाटर लेवल डाउन हो चुके हैं। पानी नहीं रुकने के कारण किसान आज के डेट में किसानी नहीं कर पा रहा है। तो मेरी ये आप लोगों के माध्यम से सरकार से निवेदन है कि इसकी जांच की जाइए और और सुधारा जाए पहले तो।
और सुधारा जाए पहले तो। अच्छा, ये गर्मी में फसल लेते हैं, जनवरी में बोते हैं, तो उस हिसाब से तो देखा जाए तो किसानों के साथ धोखा भी हो रहा होगा।
बहुत ज़्यादा धोखा हुआ है सर इसमें तो। काम में जो जब जिस जिस समय नींव का काम चालू चल रहा चल रहा था तो मैं आ आकर के उसको बोला तुम लोग नहीं भी आए तो ठीक है ठीक है, ऐसा करके मेरे को साइड में कर देता था।
तो अभी जो आप लोग जैसे फसल कई लोग लिए नहीं होंगे या लेंगे तो अभी तो नुकसान हो रहा होगा।
हाँ, तो टोटल फसल नुकसान की स्थिति में है। हर किसान रो रहे हैं।
देखिए, एक एक बड़ा सवाल ये भी है कि जिस तरह पानी रुकता है वहाँ पर जो है कंक्रीटीकरण किया जाता है, लेकिन रॉकी बेड है, मतलब पत्थर है, उसके बावजूद यहाँ पर भी कंक्रीट होता है, लेकिन पूरा कीचड़ देख दिख रहा है। आप लोगों में किसान कौन है और कितना, आप आप बताइए।
किसान तो वैसे सभी हैं।
अच्छा, आप भी किसान हैं ना, कितना नुकसान झेलना पड़ रहा है पानी कम होने से?
हाँ किसान है। हम लोग को हम लोग को कम से कम अस्सी परसेंट नुकसान झेलना पड़ रहा है।
बोर भी सूख जाता होगा, बोर सूख गया आसपास।
हाँ लेवल ही नहीं है।
कैसे बाबा, कतका नुकसान हो, ये फायदा कतका होती अगर ये पानी जमा एती देख एती एती है।
हमारा तो पूरा पूरा नुकसान है, क्योंकि हम तीन एकड़ में धान बोए हैं। नाला में पानी रह गया तो हमारा वाटर लेवल सही रहेगा करके आन साल अगले साल गेहूँ बोए थे पिछले साल, इस साल धान बोए हैं, धान अब मरने की कगार में है,
अच्छा, बोर का क्या स्थिति है आसपास?
बंद हो गया है ना, ऐसे बंद होकर चलता है।
बंद हो गया, बंद हो के चलता है।
हाँ,
अभी क्या चाहते हैं आप लोग?
नहीं सर जी, हम चाहते हैं कि जो जिस उद्देश्य से इसको बनाया गया था उसका फ़ायदा आम जनता को मिले।
तो बनना चाहिए।
और वर्तमान स्थिति में तो हम यथार्थ देख रहे हैं कि आज के डेट में मतलब यदि नाला के पार में यदि कोई बोर है तो उसमें से भी मतलब पानी निकलना बंद हो गया है।
इसको क्यूरिंग हुई थी कि नहीं, पानी तराई वराई किए थे?
लगभग एक साल पहले ये दिसंबर में चालू हुआ था काम, उसके बाद कुछ खनन का काम किया, उसके बाद जब से ये सीमेंट वगैरह का काम किया तो फिर दो महीने कंप्लीट हुआ, ले दो महीने में कंप्लीट कर दिया। लेकिन पानी का यहाँ पे तरे का तो बिल्कुल कोई व्यवस्था ही नहीं किए थे और कई बार आकर शिकायत भी किए थे, लेकिन ठेकेदार सुनने को तैयार नहीं था कि भाई इसमें गुणवत्ता नहीं आपके जो बना रहे उसमें किसी प्रकार का मटेरियल, कई प्रकार का मटेरियल जो है आप गुणवत्ता।
अच्छा, अधिकारी आते थे निरीक्षण के लिए?
अधिकारी आते थे लेकिन उनसे भी शिकायत करते थे, वो भी गोलमाल जवाब दे देते थे, मैं देख रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ, ऐसा करके मैं बात करूँगा ठेकेदार से, ऐसा करके वो भी गोलमाल जवाब देते थे। वो किसी प्रकार का गाँव वालों के लिए सहयोग का काम नहीं किए वो।
कितना जरूरी है अभी यहाँ पानी रुकना?
बहुत ज़रूरी पानी तो सर, इसमें कम से कम इसमें तो मई तक के पानी रहता तो किसान को लाभ होता।
अच्छा, जो आकार का स्टॉप डैम है तो ऐसे में कितना पानी कम से कम रहता आप लोगों को, कितने महीने तक रहता?
हाँ हाँ, कम से कम स्टॉप डैम में मई तक के रहना था, अप्रैल से मई तक, लास्ट मई तक के पानी, तब तक के तब किसान का फसल पूरा होता।
तो मार्च चालू नहीं हो, पानी खत्म,
पानी खत्म हो, मार्च से पहले पानी खत्म हो चुका है।
तो क्या सहारा रहेगा आप लोग का?
क्या सहारा, कुछ सहारा नहीं हम लोग को, अब ऐसे ही मरेंगे, बगैर पानी के मर रहे हैं किसान।
तो खेत है, क्या चाहते हो आप लोग, क्या है?
हवा है। ये पूरी तरह से ठेकेदार और कुछ बड़े अधिकारी यहाँ से मतलब दो नंबरी का काम हुआ इसमें।
पानी नहीं रुक रहा है,
पानी नहीं रुक रहा है।
क्या चाहते हैं आप?
इसका सही साथ जांच हो और जो लापरवाही की है उस पर कर, पूरी से पूरी कार्रवाई होनी चाहिए।
मैं तो स्टॉप डैम के भरोसे में पाँच एकड़ पे धान डाल चुका हूँ यहाँ पे। हाँ, यहाँ तो पूरा लीकेज पूरा लीकेज है यहाँ पे, एक बूंद पानी नहीं है। पूरा लागत वागत कर से पूरा कर्जा लिया हूँ, मैं किसान आदमी हूँ।
तो अब धोखा हो गया,
हाँ, पूरा धोखा हो गया है, पूरा साथ ही नहीं दे रहा है वहाँ पे, पानी नहीं है। मेरा पाँच एकड़ का पूरा फसल पूरा नुकसान हो गया है वहाँ पे।
अब कैसे करोगे?
क्या करेंगे अब, पूरा बर्बाद है, बर्बादी है किसान आदमी को।
बर्बाद। क्या चाहते हो साहब?
नहीं, यहाँ पानी रुकना चाहिए, कार्यवाही चाहिए यहाँ स्टॉप डैम पे। हाँ, जो काम किए उसके ऊपर कार्यवाही होना चाहिए।
देखिए बहुत बड़ा मामला है, कुल मिला के डेढ़ साल हुआ है आपको बता दें। कछार महानदी गोदावरी कछार मुख्य अभियंता है, उनसे हमने बात करी है, उन्होंने कहा है जांच कराएंगे। आगे आपको लेके चलते हैं किस तरीके से क्रैक पड़ रहे हैं यहाँ पर, जॉइंट आपको दिखाएंगे कि उससे भी पानी जो है सीपेज वहाँ का पानी का हो रहा है और दूसरी तरफ जाके पानी धीरे धीरे सूखते जा रहा है। देखिए जिस लीकेज की हम बात कर रहे थे वो लीकेज भी कई गेट पे दिख रहा है। यहाँ पर जो ग्रामीण है नीचे उतरे हैं, आप देखेंगे कि डंडा इनका अंदर जा रहा है। आप बताइए भैया, इधर आइए थोड़ा सा, ये क्या स्थिति है इधर?
हाँ, ये तो डेढ़ फीट अंदर जा रहा है, पूरा लीकेज है।
कंक्रीट कंक्रीट नहीं है क्या?
हाँ, कंक्रीट नहीं है, अंदर पे कंक्रीट नहीं है, बाहर पे डाला है हल्का सा,
तो देखिए ये है मसला, ये जो गेट यहाँ नीचे जो कंक्रीट होना था गेट पे कच्ची ज़मीन आ गई है और शायद यहीं से पानी रीस रहा है। और साइड में आप देखेंगे लगभग एक फीट तक पानी उतर चुका है। तो पानी लगातार यहाँ से रीस रहा है और किसान जमा नहीं कर पा रहे हैं।
पूरा लीकेज।
और आगे भी आपको गुणवत्ता की पोल कैसे खुल रही है वो भी दिखाते हैं। ये अभी क्या है, मतलब आपने क्या सोचा था अगर ये स्टॉप डैम ठीक होता तो क्या स्थिति होती, क्या सोचा था आपने?
आ, देखिए भैया, हम लोग जिस हिसाब से स्टॉप डैम का बताया गया था और यहाँ बोला गया था कि कम से कम 12 से 1500 एकड़ किसानों का सिंचाई का पूरा व्यवस्था किया जाएगा, तो हमारी उम्मीद तो ये थी कि कम से कम अभी के इस सिचुएशन में जो पानी है यहाँ पे, जो प्राकृतिक स्रोत है, उसमें अभी भी कम से कम छः से आठ फीट पानी है। हमने तो ये सोचा था कि कम से कम पंद्रह फीट पानी का जमाव यहाँ पे होगा और पंद्रह फीट पानी का अगर जमाव यहाँ पे होता है तो लिफ्ट इरिगेशन करके जितने भी किसान हैं सबको सिंचाई व्यवस्था भरपूर रूप से की जाएगी। लेकिन जो अभी के डेट में तीन करोड़ के बजट से जो स्टॉप डैम बना है, उसका माइनस पॉइंट हमको ये पड़ा है कि जहाँ पे पानी पहले आठ से दस फीट रुकता था, वहाँ पर का पानी भी रिस्क के अब मुश्किल से छः से सात फीट बच गया है। तो ये बहुत बड़ा नुकसान हुआ है हम लोगों को।
निर्माण में लापरवाही की हम जो बात करते हैं उसका आपको सीधा उदाहरण दिखा रहे हैं। देखिए जो जॉइंट यहाँ पर दिया गया था, अब ये देखिए सुपरफिशियल नहीं है, अंदर छः आठ इंच तक हमें साफ साफ दिखाई दे रहा है। और किस हाइट तक है देखिए, यहाँ तक ये पूरा क्रैक है, मेजर क्रैक है एकदम, ये जॉइंट है एक्चुअली।
बाद में ढलाई होगी, टुकड़े में बना है स्टॉप डैम, इसलिए ऐसा हुआ है। लेकिन ये लापरवाही भारी पड़ेगी क्योंकि इस पुलिया के ऊपर तक, स्टॉप डैम के ऊपर से पानी जाता है। सिर्फ एक बरसात इसने झेला है। जगह जगह आप देखेंगे कि लोहे के जो गेट लगे हैं वो उससे गिट्टी जो है बाहर झांकने लगी है। स्टॉप डैम के जो गेट होता है उसके ऊपर और अगल बगल से गिट्टियाँ जो है निकलने लग गई है। तो सीधी बात है, जो 40 50 60 साल के लिए जिसकी लाइफ होती है स्टॉप डैम की, अभी से उसमें गिट्टियाँ दिखने लगी हैं। तो कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार हुआ है जो साफ साफ दिखाई दे रहा है। सबसे बड़ी बात, पानी नहीं रुक रहा है। आपको एक नज़ारा हम और दिखाएंगे कि कैसे जो पुराना स्टॉप डैम बना हुआ है वहाँ पर अभी भी पानी है, लेकिन नया स्टॉप डैम है वो किसी काम का नहीं है। तो कुल मिला के भ्रष्टाचार हुआ है, साफ साफ दिखाई दे रहा है। तकनीकी तकनीकी लापरवाही भी है, अधिकारी सामने आकर कुछ कह रहे नहीं है। उम्मीद करते हैं सरकार बदली है, कोई ना कोई कार्रवाई ज़रूर होगी, लेकिन उससे पहले किसानों को राहत मिले, करोड़ों का स्टॉप डैम बर्बाद ना हो जाए, इसके लिए सरकार कुछ जरूर करेगी, ये उम्मीद करते हैं। विडंबना देखिए कि जिस जगह तीन करोड़ रुपए का स्टॉप डैम बना है वहाँ पर एक फुट पानी नहीं है, मगर उससे सौ मीटर हम पहले पहुँचे, सौ मीटर भी नहीं है, वहाँ देखिए कि बड़ी मात्रा में यहाँ पर पानी जमा है। तो इसका कोई भी उपयोग सिंचाई विभाग नहीं कर पाया है। तो ग्रामीण यहाँ पर हैं, यहाँ तो अच्छा खासा पानी जमा है। वो तीन करोड़ वाला स्टॉप डैम कितने काम आ रहा है,
तीन करोड़ स्टॉप डैम का कोई काम नहीं है। यहाँ जो नेचुरल जो गड्ढा है उसमें अभी भी सात से आठ फीट का पानी रुका हुआ है इसमें, जो जो कि अभी वाटर लेवल है थोड़ा थोड़ा रुक रुक के चला रहा है, जो भी चला रहा है वो।
इसी भरोसे इसका।
हाँ, इसी के भरोसे चल रहा है। बाकी जो तीन करोड़ का डैम है वो तो उसका तो कोई वो नहीं है, मतलब हमारे लिए कोई मतलब ही के नहीं है वो अभी के डेट में। और जो मतलब है इसी से मतलब है अपने को।
देखिए कितना भरपूर पानी यहाँ पर है, और सोचिए कि अगर इसे बांटा जाता, वहाँ तक लाया जाता, क्योंकि रॉकी सरफेस है पूरा, तो शायद और भी किसानों को फायदा मिलता। क्या कहेंगे आप, कितना पानी रहता है और कब तक रहता है? और ये
यहाँ कम से कम दस फीट पानी रहता, अगर वहाँ लीकेज नहीं होता तो वो पानी जो जमाव रहेगा वो पानी पीछे आता है तो बराबर रहता है।
अच्छा, मतलब वहाँ जो लीकेज है उसके कारण ये पानी भी कम हो रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, उसी की वजह से पानी कम हो रहा है।
देखिए ये एक और पहलू पता लगा है, मतलब ये पानी यहाँ का रिस्क है, ये पानी भी बर्बाद हो रहा है कुल मिला के।
बर्बाद ही हो रहा है, क्योंकि क्या पहले नहीं बना था डैम, फिर भी इसमें पानी रहता था, लेकिन डैम बनने के बावजूद भी इसमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। और अभी आठ से दस फीट का है पानी, ये मई से जून तक का यहाँ का पानी रुकता है, जो कि नेचुरल है। यहाँ ना कोई डैम बना है ना कुछ नहीं है। पहले के ज़माने का यही बंधा हुआ है पत्थरों से, उसी से रुका हुआ है पानी।
अच्छा, आप यहीं रहते हैं?
हाँ,
अच्छा, डैम नहीं बना था तब यहाँ कितना पानी रुकता था?
इसमें तो कम से कम नौ से दस फीट रहता था इस डैम बनने से पहले।
मतलब ये नुकसान हो गया,
हाँ, क्योंकि मतलब सामने मछली फार्म का प्लाट है तो बोर सब सूख गया पूरा। एक आध दो चल रहा है, थोड़ा थोड़ा रुक रुक के वही चल रहा है बस, पूरा नुकसान है।
ये तो नुकसान हो गया।
वो बनने से कोई मतलब ही नहीं ना हमारा वहाँ से।
देखिए कुल मिला के जो स्टॉप डैम बना है खराब गुणवत्ता वाला, खराब क्वालिटी वाला, उसमें जो लीकेज आ रहा है उसके कारण ये जो जमा पानी है ये भी धीरे धीरे रिस्क के आगे ख़त्म हो रहा है। तो कुल मिला के काम बिगाड़ने का काम सिंचाई विभाग के किया है।
डिवीज़न वन का raipur का काम बताया जा रहा है। अधिकारी सामने आकर इस पर कुछ कह नहीं रहे हैं। ये ज़रूर बोल रहे हैं कि जांच करेंगे, कार्रवाई करेंगे, मरम्मत करेंगे। देखते हैं कब तक ये सुधार कार्य किया जाता है, क्योंकि IBC24 लगातार इस खबर का फॉलोअप लेता रहेगा। अगर आप यूट्यूब चैनल पर इस खबर को देख रहे हैं तो कृपया सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। कैमरामैन अनिल लागले के साथ मैं संदीप शुक्ला, IBC24 raipur.